तो क्या डर गए है ओंप्रकाश राजभर अब भई इन बयानों के बाद इन आरूपों के बाद तो सवाल यही है दरसल ओंप्रकाश राजभर पर आरूपों के बंफोर ते शिकायतों की जालर को चटकाते ये वो लोग हैं जो अभी कुछ रोज पहली ही सुभासपा को बड़े शोर से छोड़ कर आई थे और अब बारी अपनी पार्टी खड़ा करनी की थी लेकिन ये लोग कह रहे हैं कि यहां भी ओंप्रकाश राजभर टांग अड़ा रहे हैं आज हम शुहेल देशो अभीमान पार्टी का निर्मान करने वाले थे और सुहेल देशो अभीमान पार्टी के तमाम पता अधिकारियों का घोशना करने वाले थे उनको इस बात की जानकारी थी कि हमारी जमीन खसक चुकी है इस नात्या करके CTco साहब से मिल करके हम लोगों के कारी करम को इन्होंने निरस्थ कराया है यह ओंप्रकास राजभर जी के आदेशा अनुसार सीटी सीओ साहब ने हम लोगों के कारी करम को निरस्थ किया है जी एक तम सुद्ध धुरूब से ओंप्रकास राजभर परिमिशन के लिए फाइल जमा किा उनसे बात भी किया किया Sumakuma 27 के प्रग्राम करना है गिरस्त पलाजा में उन्होंने आख्या दिया हम को हमारे पासाबूत है उन्होंने पूरा दिन पढ़ाते रह गए कि आपको मिल जाएगा हम जब उनके नौ बजे रात को इनके आवास पर गया तो इन्हों समय राखने है और मेर जोवाबु आपको कीया के अध्याफिक आपको पर्मिसण नहीं नहीं मेल फिर उसके बाद 12 बे तक सिटी मजिस्ट्रेट पर फोन लगाया, उन्होंने फोन इसीम नहीं किया दरसल मौन नगर शेत्र के एक प्लाजा में सुहेल देव स्वाभिमान पार्टी के नाम से नए पार्टी के गठन की मन्जूरी मांगी गई थी लेकिन सिटी मजिस्ट्रेट ने पर्मिशन ही नहीं दी, कहा गया कि लाईयो रिपोर्ट के मताबिक लॉइन ओर्डर का खत्रा है जिसके बाद आरोप लगने लगे ओम प्रकाश राजभर पर कि देर शाम ओंप्रकाश राजभर सिटी मजिस्ट्रेट से मिलते हैं और उसके बाद ही इन लोगों को पॉमिशन ना देनी का फैसला हुआ इस पर सिटी मजिस्ट्रेट का क्या कहना है जरा वो भी सुन लीजे इनके दोरे एक आवेदन हम लोगों को दिया गया था उस आवेदन पर हम लोगों ने उससे पुलिस वभाग और लाईयू को भेजा था लाईयू से हमारे पास इस परस्ट रिपोर्ट आ गई थी कि लायन ओर्डर का खत्रा है ऐसी स्थित में इसकी संस्तुति नहीं की गई थी इस आधार पर हमने इनके कार्टम को निरस्त कर दिया था तद उनसार इनके आयजुकों को और थाने और सियू साब को आउगत करा द तो हम लोग राम लिला का जो कारक्रम था उसमें ही क्या खता है सिता मता मुर्ति की आस पास पर ते तमाम बवाल और रोक टोक के बीच महेंद्र राजभर और उनके समर्थक पहुंच जाते हैं कलक्टरेट और फिर वहीं पर एक पेर के नीचे ही घोशित हो जाती है उनकी नई पाटी सुहेल देश स्वाभिमान पाटी चान्दी का मुकुट पहना कर महेंद्र राजभर को बना दिया जाता है राश्ट्रिय अध्यक्ष लेकिन जिस तरह क्या आरोप लग रहे हैं उस पर आप क्या कहेंगे क्या वाकई उन प्रकाश राजभर डर गये हैं आपनी प्राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर रखे माउसे दुर्गा सिंख किंकर की रिपोर्ट यूपी तक